नमस्कार, स्वागत है आप सभी दर्शकों का आप देख रहे हैं डॉक्टर मंजुल जोशी योट्यूब चैनल आज की वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ कुछ बाते रसोई के वास्तों के बारे में शास्त्रों में रसोई का महत बहुत ज़्यादा बताय गया है और इसलिए रसोई से जुड़े वास्तों में कुछ नियम भी बताय गये है रसोई में यरी दोशो तो घर की महिलाओं का स्वास्त अक्सर खराब रहता है ग्रह कला होती है सारा पैसा बीमारियों या अनावश्यक रोप से खर्च होता है आए जानते हैं क्या है रसोई में वास्तों के नियम या उपाय रसोई घर का निर्मार हमेशा अगनी कुण में ही कराएं विसेश परिसित्यों में पूरु दिसा में कर सकते हैं पर भूल कर भी रसोई का निर्मार दक्षन पश्चिम दिसा में कभी भी नहीं करना चाहिए साथ इसाथ टॉलेट नहीं होना चाहिए रसोई के साथ और मंदर भी नहीं होना चाहिए रसोई के अटैज भी और रसोई के अंदर भी नहीं होना चाहिए खाना मनाते समय ग्रहने का मुहूं उत्तर या पूरू की ओर रहे और जो चूला है घर का जहांपर भुजन बन रहा है वो भी आगनी कोण में होना चाहिए पानी की द्यौस्ता आपको हमेशा इशान कोण में करनी है यहाँ बहुत शुम वाना जाता है इसके अलावा बिजली के दूपकरण है ओवन, मिक्सी, इत्यादी, दक्षण पूरो मही रखें तूटे-फूटे बरतन कदा भी न रखें डाल के डबे भंडारन की जो सामगरी है उसे वायब बे कौन में रखना चाहिए रात्री को बरतन साब करके रखें जूटे बरतन बिल्कुल न रखें हलके रंग प्रियोग करें गुलाबी, क्रीम, इत्यारी, काले रंग को अवइट करना है और बहुत ज़्यादा भी सामान आपको भर करके नहीं रखना है रखना है साब सपाई रखें, दवाईयां बिल्कुल भी नहीं रखें प्रकास की उचित भी उस्ता करें, ताकि खाना बनाते हैं में लाइटिंग प्रॉपर हो तो सांथियो, यहां कुछ टिप्स नहीं और खाने का जो नमक है आपको हमेशा कांच के बरतन में रखना है वास्तो दो सेडिया आपकी रखें में है, तो जो अगले दो चिन उपाई बताऊंगा उनमें से कोई उपाई करें यह की करते रिश्यों की फोटो आप लगा सकते हैं, माता अन्यपूर्णा की फोटो आप लगा सकते हैं फल फूल इत्यादी के फोटोग्राफ आप लगा सकते हैं, और कांच के बरतनों में सेड़ा नमकी डलिया भी भर करके आप अपने रसोई घर में रख सकते हैं तो साथियो, आज के इस वीडियो में बस इतना ही, सीख रही आपसे मिलूंगा, एक नई वीडियो में नई जानकारे लेके, वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, आप सभी का समय शुब हो, ध्युक्त